कि आपने बोला था आप Government JOB भी करते थे। Government JOB तो कोई पागल इंसान ही छोड़ता है। जिस दिन भारत में लड़कों ने यह सोच लिया कि सरकारी नौकरी सब कुछ नहीं है, भारत को आगे तरक्की करने से कोई नहीं रोक सकता है। सिंस तुमने electric vehicle niche सेलेक्ट करी है, है ना, तो electric vehicle मैं भी रिकमेंड करता हूं लोगों को कि आप इस पे काम करें क्योंकि ये फ्यूचर है। कि देखो ये जो blog review है बिल्कुल ही अलग है। जैसे हमने कन्वेंशनल कुछ भी चीज नहीं बात करी, हमने बात करी कि अगर आपको इस पर्टिकुलर निश में अगर काम करना है तो आपको आउट ऑफ द बॉक्स सोचना पड़ेगा। तो मुझे भी पता है इस, इस blog को रिव्यू करने के लिए तीन या चार दिन लग गए। मेर, मेरा दिमाग बिल्कुल खराब हो गया था कि यार कैसे मैं इसको आगे बढ़ाऊं, क्योंकि जब मैंने ट्रेंड्स में देखा ना तो मैं झटका खा गया था कि यार मैं तो सोच कुछ और रहा था और हो कुछ और रहा है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और धमाकेदार blog review में। और आज हमारे साथ हैं नितिन कश्यप। आप जब इनकी कहानी सुनेंगे तो बहुत ही इन्फ्लुएंशियल व्यक्ति हैं, प्लस इस blog review से हर एक व्यक्ति को सीखने मिलेगा। आज का blog review बड़ा ही स्पेशल है क्योंकि इसमें अनकन्वेंशनल तरीके से कैसे हमें blogging में काम करना है, क्योंकि जो निश पे नितिन भाई काम कर रहे हैं वो थोड़ी सी अलग है, उस पे काम करना थोड़ा सा डिफिकल्ट है और थोड़ा सा हमें आउट ऑफ बॉक्स थिंकिंग करके उस पे काम करना पड़ेगा। क्यों ये सारी बातें मैं कह रहा हूं, जैसे जैसे blog review आगे बढ़ेगा आपको पता चलेगा। तो मैं प्रॉमिस करता हूं कि इस blog review में जो सारी चीजें हम बताने वाले हैं हमारे किसी भी blog review में आपने नहीं सुनी होगी, इनफैक्ट किसी भी वीडियो में नहीं सुनी होगी। तो चलिए पहले स्टार्ट करते हैं, हम स्वागत करते हैं नितिन भाई, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे।
धन्यवाद पवन सर आपका कि आपने हमें इस blog review के लिए एक्सेप्ट किया। मेरा नाम नितिन है, मैं अभी जॉब करता हूँ, मैं स्पेनिश लैंग्वेज प्रोफेशनल हूँ बेंगलोर में, और इसके साथ साथ मैंने blog भी स्टार्ट किया है electric vehicle हिंदी में, और इसके सिलसिले में सर से मेरी रिक्वेस्ट हुई थी तो उन्होंने एक्सेप्ट किया कि रिव्यू करेंगे।
ओके, नितिन भाई, आपकी एज कितनी है?
फोर्टी वन ईयर्स।
41 इयर्स की एज है। तो कुछ लोग ऐसा बोलते हैं कि जो यंग लड़के हैं जो कुछ नहीं करते वो blogging करते हैं। नितिन 42 ईयर, 41 ना या 42?
जी, फोर्टी वन।
41 इयर्स के हैं, blogging कर रहे हैं और नौकरी भी कर रहे हैं। तो नौकरी के साथ साथ भी blogging आप कर सकते हैं, बहुत पोटेंशियल है। तो आप इस, आप स्टार्ट से बताइए कि आपका करियर कैसे शुरू हुआ और आप blogging तक कैसे पहुंचे।
हाँ जी, आ, मैं मेरा एजुकेशन बीए है, मैंने बिहार से बीए किया हुआ है। उसके बाद मैंने मास्टर्स किया है अपने दिल्ली के, के एक इंस्टीट्यूट से, वहाँ वो मेरा बिजनेस इकोनॉमिक्स में मास्टर्स डिग्री था। उसके बाद मेरा एक जॉब लगा बॉम्बे में, Government JOB था, वहाँ पे मैंने एक साल काम किया। उसके बाद फिर मैं हैदराबाद में जॉब किया, हैदराबाद में एक मार्केट रिसर्च कंपनी में काम किया साढ़े तीन साल। उसके बाद फिर मैं बैंगलोर चला आया और वहाँ पे क्योंकि मेरा हैदराबाद में जब जॉब कर रहा था मार्केट रिसर्च में, तभी मेरी एक इंटरेस्ट हो गई थी स्पेनिश लैंग्वेज में, तो मैंने वहाँ पे सीखना स्टार्ट किया। उसके बाद फिर मैं बैंगलोर में आया तो और भी अच्छे से सीखना स्टार्ट किया और उसके बाद से मैं अभी तक स्पेनिश लैंग्वेज में ही काम करते रहा हूँ। बेसिकली मैं ट्रांसलेशन और ट्रेनिंग देते दे रहा हूँ मैं स्पेनिश लैंग्वेज में, और साथ साथ में मैंने अभी blogging स्टार्ट किया।
तो आ तो स्पेनिश में ब्लॉग्स क्यों नहीं स्टार्ट किया?
हाँ, ये एक इंटरेस्टिंग <laughs> बात है, लेकिन जैसे कि मैंने बहुत कुछ पढ़ा, आपके वीडियोस भी देखे, तो मुझे समझ में आया कि जैसे कि आप बता रहे थे कि हमारे इंडिया में ही बहुत पोटेंशियल है इंडियन लैंग्वेजेस में, दैट टू रीजनल लैंग्वेजेस में, और वो भी हिंदी जो कि हमारी एक मेरी नेटिव मेरा नेटिव लैंग्वेज है। तो मैंने सोचा इसी में कुछ स्टार्ट करते हैं और इसलिए मैंने स्टार्ट किया।
तो पहली चीज तो यार थैंक यू वेरी मच, आपने मेरे वीडियो देख के हिंदी स्टार्ट किया। पर है ना, मैं एक चीज और बता दूं कि पता नहीं पहले बात करते हुए स्किप कैसे हो गया, स्पेनिश आपको पता ही होगा कि दुनिया की सबसे बोलने वाली लैंग्वेज स्पेनिश ही है।
जी। हाँ हाँ। नहीं, वो तो ठीक है, लेकिन जैसे कि इंडिया में हम हैं तो यहाँ पे जो पॉपुलेशन है और यहाँ की जो जनता है, बहुत लोग हिंदी बोलते हैं, हिंदी सबसे ज़्यादा बोलने वाली लैंग्वेज है।
हाँ।
तो उनके लिए जो कंटेंट है वो इतना ईजिली अवेलेबल नहीं है जितना कि इंग्लिश में, स्पेनिश में ज़्यादातर अवेलेबल है।
ओके, ये पॉइंट बड़ा बढ़िया अच्छा है, पर है ना भाई नितिन भाई, स्पेनिश में भी एक blog चाहिए।
हाँ हाँ, मैं मैंने प्लान किया उसके बारे में। सब लोग बोल भी रहे थे कि जैसे आपने बोला तो ये कोई आप पहले नहीं बोल रहे हैं, दूसरे लोगों ने बोला कि यार तुम स्पेनिश का क्यों नहीं स्टार्ट करते हो।
हाँ ठीक है, क्योंकि पॉइंट पता है क्या है ना कि हिंदी में पोटेंशियल बहुत ज्यादा है, पर जैसे ELCECTRIC VEHICLE जो आपने चूज किया है निश, इसमें तो हर लैंग्वेज में पोटेंशियल बहुत है।
जी। हाँ।
ठीक है, तो आगे हम स्पेनिश के सिलसिले में बात करेंगे, बट एक बात बताइए कि आप स्टार्टअप के बारे में भी कुछ कह रहे थे कि आपने स्टार्टअप वगैरह कुछ स्टार्ट किए थे।
हाँ जी। हाँ, मतलब मैं शुरू में स्टार्टअप एक मार्केट रिसर्च स्टार्ट किया था, फिर उसके बाद मैंने एचआर में मूव किया, उसके बाद फिर रिसेंट का जो स्टार्टअप था वो मेरा ई कॉमर्स में था।
ओके, तो क्या हुआ स्टार्टअप में, क्या प्रॉब्लम आई आपको और आप blogging में क्यों हैं? स्टार्टअप चल रहा है आपका कि क्या है मतलब स्टार्टअप का?
नहीं नहीं, स्टार्टअप तो जैसे कि शुरू के तो जैसे दूसरे लोगों को हैंड ओवर कर दिया, इवन ई कॉमर्स का दूसरे लोगों को हैंड ओवर कर दिया, तो वो लोग संभाल रहे हैं। जैसे बहुत सारी कंपनीज होती है जैसे ई कॉमर्स में है, तो उन्होंने बोला कि ठीक है आप ई कॉमर्स का स्टार्ट कर रहे हो, हमने ऑलरेडी स्टार्ट कर रखा है, हम एस्टैब्लिश बिजनेस है, तो kind of acquisition kind of thing, या फिर उन्होंने हैंड ओवर हैंड ओवर कर दिया मैंने उनको, तो वो अपना चला रहे हैं।
हम्म हम्म अच्छा, ओके, तो ये एक्चुअली है ना, इस सिलसिले में मैं कुछ बोलना भी चाहूँगा अपनी ऑडियंस को कि आ, बहुत सारे ऐसे लड़के हैं जो पता है क्या है कि स्टार्टअप, अच्छा आजकल स्टार्टअप का ज़माना है, आप देखेंगे कि आ, हर बंदा, आ, हर जो एक यंगस्टर है स्टार्टअप की तरफ जाना चाहता है, बट स्टार्टअप में भी बहुत प्रॉब्लम्स हैं। जब अच्छा, बहुत सारे लोग ऐसे सोचते हैं कि हम फंडिंग उठा लें और बस हमारी ज़िंदगी चिल, वन मिलियन डॉलर की हम फंडिंग उठा लें, हमारी ज़िंदगी बहुत अच्छी हो गई। पर मैं आपको बता रहा हूं कि अगर आपको फंडिंग मिल गई ना तो आपके साथ और ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं। तो अगर आप कोई स्टार्टअप कर रहे हैं तो बहुत पोटेंशियल है, बट आप सिर्फ इस लालच में ना करें कि आपको फंडिंग मिलेगी। अगर आप बिना फंडिंग के स्टार्टअप कर सकते हैं तो इससे अच्छी कोई बात नहीं है। प्लस मैं एक एग्जांपल दूंगा, blogging क्योंकि हम कर रहे हैं, ये कंटेंट क्रिएशन का पार्ट है, कि एक बहुत ही बड़े, मैं नाम नहीं लूंगा अभी उनका, बट बहुत बड़े एक स्टार्टअप के को फाउंडर हैं जो अब कंटेंट क्रिएशन कर रहे हैं, यूट्यूब में काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं। उन उनने अभी अपनी इनकम रिपोर्ट डाला था और उन्होंने बताया था कि वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम में थे स्टार्टअप में। इनफैक्ट जब वो छोड़ के आए तो उन्हें अपना घर तक बेचने वाली स्थिति आ गई थी, पर जब वो कंटेंट क्रिएशन में आए उनकी जिंदगी चेंज हो गई। ठीक है, तो अगर मैं डिस्करेज नहीं कर रहा हूं स्टार्टअप को, पर blogging में ऐसी पोटेंशियल है। देखो, blogging एक छुपा हुआ जेम है। मैं, क्योंकि मैं भी 40 इयर्स एज का हूं, तो हमारी एज में blogging कोई जानता ही नहीं है। इनफैक्ट क्या है कि स्टार्टअप सब जानते हैं, तो blogging के अंदर जो पोटेंशियल है वो बहुत ज्यादा है। और ये पूरा का पूरा जमाना इस समय इन्फ्लुएंसर्स का है। इन्फ्लुएंसर्स की आज की तारीख में उतनी ही वैल्यू हो गई है जितना कि टीवी स्टार्स वगैरह की हो रही है। तो ये ये मैं कुछ बताना चाहूंगा कि blogging की कितनी पोटेंशियल है, तो ये है। तो अब नितिन, एक चीज और मैंने जब सुनी थी स्टार्ट में आपकी, आपने बोला था आप Government JOB भी करते थे,
हाँ, मैं बॉम्बे में एक बैंक है, export import bank of India, Exim bank, तो वहाँ पे मैं जॉब करता था।
तो Government JOB तो कोई पागल इंसान ही छोड़ता है।
<laughs> हाँ हाँ, बोल सकते हैं, सब तो मुझे ऐसे ही बोलते हैं कि तुम पागल थे जो छोड़ दिया। <laughs> अभी भी मेरे घर वाले मुझे, मतलब उन्होंने बख्शा नहीं है मुझे, कभी पॉइंट मिलता है तो बोलते रहते हैं।
<laughs> हाँ। <laughs> नहीं नहीं, मैंने भी, मैंने तो Government JOB नहीं छोड़ा था, मैंने तो प्राइवेट जॉब ही छोड़ा था, तो ही मेरे घर वाले मेरे पीछे पड़े रहते।
<laughs>
<laughs> ठीक है, तो वो चीज़ मिस हो गई थी, तो मैंने वही भी पॉइंट निकाला। तो भाई आप देख रहे हैं कि आज का जो युवा है, मैं नितिन भाई को भी युवा ही बोल रहा हूँ कि कैसे वो अपना काम करने में ज़्यादा फोकस्ड हैं और सरकारी नौकरी करने में फोकस नहीं है। जिस दिन भारत में लड़कों ने ये सोच लिया कि सरकारी नौकरी सब कुछ नहीं है, भारत को आगे तरक्की करने से कोई नहीं रोक सकता है। तो नितिन भाई, इसके लिए थैंक यू वेरी मच यार, जो आपने बोल्ड स्टेप लिया।
बोल्ड स्टेप तो लिया, लेकिन घर वाले <laughs> एग्री नहीं करते अभी भी।
घर वाले तो देखो, पॉइंट ये है कि जब सफल हो गए ना, मतलब जब जब ढेर सारा पैसा दिखेगा तभी घर वाले, और हर जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं ना, मतलब स्ट्रगल कर करके ही आगे बढ़े हैं, तो जब नाम होगा तो सब आगे पीछे आपके होंगे ही। तो अब हम मेन हमारे मुद्दे पे आ जाते हैं, blog review पे। तो स्क्रीन पे अभी हमें नितिन भाई का blog दिख रहा है, electric vehicles Hindi dot in. ध्यान से आप अगर देख रहे हैं तो ध्यान रखिएगा, इनका यूआरएल है electric vehicles Hindi dot in. Okay, अब नितिन आपने इसमें कितने आर्टिकल्स डाले हैं?
आज के तारीख में पचास के आसपास है।
पचास के आसपास हैं। अच्छा, और आपने blogging कौन सी चुनी है, ओ सॉरी होस्टिंग कौन सी चुनी है इसमें?
होस्टिंगर, आपका वीडियो देखा था मैंने तो वहाँ से पता चला था।
होस्टिंगर। अच्छा, आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है होस्टिंगर में,
नहीं नहीं, परफेक्ट एकदम।
है ना? तो ये देखिए लाइव एग्जांपल आप लोगों के सामने मैं दिखाता हूं। मैं होस्टिंगर इस वजह से भी प्रमोट करता हूं कि देखिए बहुत सारे blog review में शुरू में आते थे, फिर मैंने प्रमोशन चालू कर दिया। तो कोई भी एक नया बंदा है वो आंख बंद करके होस्टिंगर की तरफ देख सकता है। न्यू blogger की मैं बात कर रहा हूं, आपको कभी भी कोई भी परेशानी नहीं होगी। सपोर्ट बहुत ही टनाटन है। अगर आप प्रीमियम प्लान लेते हैं तो आप 100 से ज़्यादा वेबसाइट्स उसमें मैनेज कर सकते हैं। अगर आप 4-5 फ्रेंड्स मिल जाएंगे, प्रीमियम प्लान लेते हैं तो आपको एक प्राइजेस और भी कम हो जाएंगी, काफ़ी भारी डिस्काउंट उनके चल रहे हैं। प्लस अगर आप जो हमारा अफिलिएट लिंक है, डिस्क्रिप्शन में हमारा अफिलिएट लिंक है, उसे क्लिक करेंगे और हमारा कूपन कोड यूज करेंगे तो आपको और भी ज़्यादा डिस्काउंट मिल जाएगा। और अगर आप हमसे खरीदते हैं, अगर हमारा अफिलिएट लिंक यूज करके कोई भी होस्टिंग लेते हैं तो प्लीज़ हमें इनवॉइस मेल करें, हम कुछ ना कुछ गुडीज आपको ज़रूर देंगे। तो अभी आपने नितिन 50 से ज़्यादा आर्टिकल्स इसमें लिख दिए हैं, ठीक है,
पचास बोल सकते हैं, फिफ्टी।
50, ठीक है। कितने दिन हुए आपके blog को स्टार्ट हुए?
अब मैंने एटीन को स्टार्ट किया, एटीन दिसंबर को, तो आप बोल सकते हैं फोर्टीन डेज़ वहाँ पे और नाइनटीन ऑलमोस्ट, या नाइनटीन आज का मिला के नाइनटीन।
वाओ, 14 दिन में, 14 दिन में 50 आर्टिकल डाल दिया आपने?
नहीं नहीं, एटीन डेज़, फोर्टीन डेज़ उधर थे, एटीन को स्टार्ट किया अट्ठारह दिसंबर को।
18, अच्छा अच्छा, तो काफी अच्छी स्पीड है आपके आर्टिकल डालने की।
<laughs> नहीं, मैं एक्चुअली आप ही से बहुत इंस्पायर हुआ हूँ कि पर डे एक आर्टिकल और एक वेब स्टोरी करके कमिट करके देने के लिए। तो मैं वेब स्टोरी भी बनाया मैंने, बारह वेब स्टोरी बना रखा है मैंने, ट्वेल्व।
ओके ओके, तो अभी जैसे आपने आर्टिकल्स लिखे तो ये आप खुद लिख रहे हैं या फिर किसी से लिखवा रहे हैं?
नहीं, मैं खुद ही लिख रहा हूँ।
खुद लिख रहे हैं। अच्छा, दूसरी चीज, आपने जैसे electric vehicles चुना तो आपका इंटरेस्ट भी है कि नहीं इस निश में?
हाँ, इंटरेस्ट है इसमें, क्योंकि मैं बहुत पहले से इस चीज़ को ट्रैक करते रहा हूँ। प्लस आसपास भी बहुत देख रहा हूँ मैं लोग, जैसे कि आजकल इलेक्ट्रिक स्कूटर चला रहे हैं जो पहले नहीं चलाते थे, इलेक्ट्रिक कार खरीद रहे हैं, और न्यूज़ में पढ़ते रहता हूँ, तो I am well aware कि क्या हो रहा है, क्या पोटेंशियल है इसमें।
हम्म, ओके, ठीक है। क्योंकि देखो आप है ना नई नई blogging कर रहे हो, तो जो भी नया बंदा blogging करता है ना, मैं उसको यही बोलता हूँ कि निश अगर आप चुन रहे हो, या तो मल्टी निश पे काम करो, या फिर अगर निश अगर चुन रहे हो तो प्लीज उसमें अगर आपका इंटरेस्ट है तो करें। क्योंकि कई लोग क्या होते हैं ना, फाइनेंस में सीधे घुस जाते हैं और शायद उनका फाइनेंस में इंटरेस्ट ही ना हो और वो सफल ना हो पाए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ फाइनेंस में आप काम ना करो, फाइनेंस में आप एक दो साल बाद काम करो जब आपको अच्छा इंटरेस्ट, आपको blogging का अच्छा एक्सपीरियंस हो जाए। क्योंकि फेल तो हो गए भाई, फेल तो सब होते हैं, मैं भी फेल हुआ है, फेल सब होंगे, बट पॉइंट ये है कि अगर आपका उसमें इंटरेस्ट है तो आप ज्यादा देर तक उसको परसिस्ट कर पाओगे और आपके सक्सेस होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। तो अब नितिन भाई, एक चीज मैं सबसे पहले यहां पे गया आपके साइट मैप में। साइट मैप में कैसे जाएंगे आप, बाकी लोगों को मैं बता दूं, आप बस site map dot X M L डालेंगे या site map underscore X M L डालेंगे तो साइट मैप आ जाएगा, ठीक है। यहां से मुझे पता चल जाता है कि आपने कितनी पोस्ट डाली है, कितने पेजेस हैं आपके में, वेब स्टोरी कितनी है और कैटेगरीज कितनी है, राइट। तो अब मैंने एक्चुअली इसमें पोस्ट में क्लिक किया तो यहाँ पे मैं देख रहा हूँ आपके सारे यूआरएल्स हिंदी में हैं, इसको मैं देवनागरी बोलता हूँ दीपावली की लैंग्वेज में, ऐसा क्यों, या आपने ध्यान नहीं दिया?
मैंने ध्यान दिया था, लेकिन मुझे मतलब एक्चुअली मैं सोचा नहीं इस बारे में कि इसको मतलब इंग्लिश में डालने के लिए, क्योंकि सब कुछ मैं इंग्लिश हिंदी में लिख रहा हूँ, तो एज इट इज़ जो आया मैं उसको रहने दिया।
नहीं, ये यूआरएल प्लीज मैं आ, बाकी लोगों से भी बोलूंगा कि कोशिश करें कि इंग्लिश में ही बने, क्योंकि देख रहे हैं आपकी एक्चुअली हिंदी में डालने से क्या हो जा रहा है ना, इसकी लेंथ बहुत ज्यादा बड़ी हो जा रही है,
करेक्ट करेक्ट।
ठीक है ना। तो कई बार क्या होता है ना कि प्रॉब्लम क्या आती है, मैं अपना पर्सनल बता रहा हूँ कि दीपावली में हमने जब डाला और हमें कई वजह से जिस जब इसे डिलीट करना पड़ा किसी वजह से इस पोस्ट को, और डिलीट करके फिर क्या हम रीडायरेक्ट करते हैं न्यू पोस्ट पे, तो रीडायरेक्शन प्रॉपर नहीं लगता है, ओके, ठीक है। और अभी भी क्या है ना, हिंदी कंटेंट को एज सच गूगल इतने अच्छे से नहीं समझ पाया है जितना वो इंग्लिश कंटेंट को समझ पाया है, ठीक है। तो आज की तारीख में ये जो यूआरएल्स बनने हैं प्लीज वो पहली चीज इंग्लिश में बने और ध्यान रखें कि स्टॉप कीवर्ड्स ना हो, ठीक है। स्टॉप कीवर्ड्स के बारे में मैं पहले बता चुका हूं, तो वो अभी मैं नहीं बताऊंगा। और अब मैं आता हूं आपके पोस्ट में आ गया, अब मैं आता हूं आपके पेजेस में। तो अब मैं आ गया हूं आपके पेजेस पे। पेजेस पे देखो, सबसे पहला जब मेरी नजर गई, आप में अबाउट अस भी बना हुआ है और अबाउट भी बना हुआ है, तो सेम चीज होती है।
नहीं नहीं, बनाया होगा बाय मिस्टेक, लेकिन एक्टिवेटेड अभी अबाउट अस ही है, एक ही पेज है उसमें।
नहीं तो फिर इसको या डिलीट करके रीडायरेक्ट करिए आप जो भी पेज है, समझ रहे हैं आप।
हाँ।
और इनफैक्ट पता है कि जैसे अभी इसमें कुछ भी कंटेंट नहीं है अबाउट में, और अबाउट अस में भी शायद मैंने जो लास्ट देखा था तो कुछ भी कंटेंट नहीं था, ठीक है ना।
हाँ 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 हाँ। अबाउट अस एक्चुअली इंग्लिश में बनाया, जो फुटर में डाला है ये अबाउट अस, ये इसका लिंक, और वो अबाउट अस, वो अबाउट हमारे बारे में, वो पहले होम पेज में था, मेनू में था, तो उसको हटा दिया क्योंकि बहुत सारे कैटेगरीज ऐड किए, तो वो वाला है ये ये वाला हमारे बारे में।
हाँ हाँ, पहली चीज तो एक ही, पहली चीज तो एक ही पेज होना चाहिए ये, ठीक है, चाहे आप हेडर में डालो, फुटर में डालो, या यहाँ पे भी डालो। अबाउट अस आप कोशिश करो आप कि इंग्लिश में तो डालो ही डालो, नहीं है तो हिंदी में चल जाएगा, ओके। और ये एक ही पेज होना चाहिए, और पहली चीज इसमें डेटा नहीं है। देखो अभी आपने जैसे 50 आर्टिकल लिख लिए ना, तो सबसे पहले फोकस आपका अबाउट अस वगैरह लिखने में होना चाहिए, क्योंकि कुछ चीजें अगर ऐसी हैं जो आपने नहीं डाली हैं, बट पॉइंट ये है कि डेटा आप देखिए, आपने जो लिंक बनाए हैं उसमें डेटा है या नहीं है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
हाँ, अभी वही वाला जो आप बता रहे थे ना हमारे बारे में अबाउट, वो डुप्लीकेसी है तो उसको मैं हटा दूंगा।
हाँ
जैसे मैंने बताया था कि वो मेनू में था पहले, उसको हटा दिया, हम यूज़ नहीं कर रहे बट इसमें दिखा रहा है, तो आपने अच्छा किया बता दिया, मैं उसको चेक करता हूँ।
हाँ ठीक है, ठीक है, है ना, ओके। अब हम आ जाते हैं सबसे हॉट टॉपिक पे, वेब स्टोरीज पे, ठीक है। अब आपने 12 वेब स्टोरीज डाल दी, अभी ट्रैफिक कितना आया इस पे
जी जी। वेब स्टोरी से या फिर overall traffic?
Web web story से?
वेब स्टोरी से तो मैंने बारह डाला, लेकिन गूगल ने उतना दिखाया नहीं, तीन ही दिखाया अभी।
ओके, अब मतलब क्रॉल नहीं हुए,
नहीं, वो मुझे क्या लगता है वो एएमपी का इशू था, इशू था जो मैंने बाद में रिजॉल्व किया, तो धीरे धीरे वो दिखाना स्टार्ट किया है।
ओके ओके, ठीक है। तो छोट, क्योंकि आप नए blogger हैं अभी, तो इस वजह से क्या होता है ना, कुछ नए blogger हैं जो डायरेक्टली जब वेब स्टोरीज पे काम करते हैं तो उन्हें बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं तो अगर आप भी नए यूजर और पहली बार blogging में सबसे पहले ये, अ, वेब स्टोरीज पे ही काम करेंगे तो आपको प्रॉब्लम्स होंगी। आपको क्या है, blogging कम्युनिटी से टच में रहना है, तो जो छोटी मोटी जो बेसिक मिस्टेक्स हैं वो जब आएंगी तो चली जाएगी। अच्छा, कुछ और चीजें मैं अब वेब स्टोरीज के बारे में बता रहा हूं आपको कि देखो वेब स्टोरीज का काम करने का तरीका बिल्कुल ही अलग है। वेब स्टोरीज एक नॉर्मल blog या आर्टिकल की तरह नहीं है। पहली चीज, वेब स्टोरीज एक न्यूज फॉर्मेट है, ठीक है, एक स्नैकेबल कंटेंट है, कंटेंट है जो लोगों को फटाफट खाना है, जैसे कि यूट्यूब शॉर्ट्स होता है, इंस्टा रील्स होती है और टिकटॉक वाले वीडियोस होते हैं, उस तरीके से वेब स्टोरीज हैं। अब क्या है, वेब स्टोरीज में भी अगेन अभी हम जहां ये यूआरएल देख रहे हैं ये हिंदी में, जो कि नहीं होना चाहिए, ठीक है, है ना।
ओके। हम्म।
और दूसरी चीज ये है कि जैसे ही मैंने इस पे क्लिक किया, यहाँ पे आप देख रहे हैं इसका, इसका यूआरएल और मैंने अमर उजाला, देखो अमर उजाला एक बहुत बड़ा न्यूज़ पोर्टल है और इन लोगों के पास बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, ठीक है। तो आप है ना कभी भी किसी भी न्यूज़ वेबसाइट पे जाएंगे ना तो उनके यूआरएल्स इतने बड़े होते हैं, है ना। और क्यों बड़े होते हैं उसका रीजन ये है क्योंकि इनका पूरा का पूरा फोकस ऑर्गेनिक ट्रैफिक लाने पे नहीं होता, इनका पूरा का पूरा सोर्स होता है कि उन्हें न्यूज़ से ट्रैफिक लेके आना है और डिस्कवर से ट्रैफिक लेके आना है, समझ रहे हैं आप, ठीक है। तो अब इन्हें और अच्छा, न्यूज़ का जो कंटेंट होता है उसकी लेंथ होती है छोटी, तो अगर आपका पूरा का पूरा फोकस न्यूज़ में जाने के लिए है तो आपका कंटेंट होना चाहिए छोटा, क्योंकि न्यूज़ में जो बंदा पढ़ना चाह रहा है ना वो खटाखट खटाखट उसको चीजें पढ़नी है, वो उसका पूरा टाइम नहीं है पूरा दिन की एक टॉपिक के लिए इतना पढ़े। अब पूरा कंटेंट देखो, जब बड़ा लेंथ होती है तो गूगल समझ जाता है कि कंटेंट किस बारे में और इसमें क्या-क्या है। ओके, जब कंटेंट की लेंथ छोटी होती जाती है तो गूगल को भी समझने में प्रॉब्लम होती है कि एग्जैक्ट कंटेंट क्या है। तो आपका कंटेंट क्या है इसको समझाने का एक और पैरामीटर होता है यूआरएल। तो जो न्यूज बेस्ड यूआरएल होते हैं उसमें सारे कीवर्ड्स ठुसे हुए होते हैं। आप देख रहे हैं कि पूरा इसमें दिया है know how Elon Musk sees fortune climb by 338 billion in one day with a greater start in 2022। तो पूरे जो कीवर्ड्स हैं जो उसको चाहिए, पूरा का पूरा एक स्टेटमेंट ये यूआरएल में चला गया। अब यही यूआरएल अगर अपन है ना, अगर आपने प्लगइन यूज करोगे जैसे योस्ट और रैंक मैथ, तो कहेगा बहुत बड़ा यूआरएल है, है ना, वो प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा। बट न्यूज बेस्ड जो भी चीजें हैं उसमें यूआरएल बड़ा रखो। तो इसी तरीके से जो वेब स्टोरीज हैं, पहली चीज तो ये हिंदी में नहीं होना चाहिए ये यूआरएल, ओके, इंग्लिश में हो और पूरा बड़ा बड़ा यूआरएल, आप ऑब्जर्व एंड रिएक्ट करो और उस हिसाब से यूआरएल देखो, ठीक है। उसके बाद क्या है ना, एक बहुत ज्यादा चीज है कि जैसे मैंने बताया वेब स्टोरी है। अब देखो अगर हम blog लिखते हैं तो बहुत बड़ा कंटेंट होता है, तो उसमें गूगल की अंडरस्टैंडिंग बन जाती है कि किस किस चीजों में हमें इसे रैंक कराना है। न्यूज बेस्ड आर्टिकल है, उसमें कंटेंट कम हो गया है ना, वेब स्टोरीज में है ही नहीं, समझ रहे हो ना, सिर्फ इमेजेस हैं और आपने उसके ऊपर कुछ कंटेंट डाला, तो समझेगा क्या क्या है।
हाँ हाँ।
तो उसको समझने के लिए हमें क्या करना है, जैसे ये, अ, वेब स्टोरी किसकी है, अ, नितिन की है। मैंने कंट्रोल यू किया तो मुझे ये दिख गया कि पीछे गूगल को दिख गया। देखो आपको वेब स्टोरी कैसी दिख रही है, इस तरीके से दिख रही है, गूगल को ऐसे दिख रही है, तो वो यहां से समझ रहा है कि क्या चीज है।
ऐसा दिख रही है। हम्म।
है ना। तो जितनी भी चीजें आनी चाहिए वो सारी चीजें यहां आनी चाहिए, है ना।
हाँ, हाँ।
अब जैसे हम अमर उजाला पे आते हैं, अमर उजाला में हमने जब कंट्रोल यू किया, आप देखो साहब फर्क दिख रहा है,
हम्म, हम्म, करेक्ट।
है ना। वो पूरा समझा रहा है कि मैं कौन हूं, मैं क्या-क्या कर सकता हूं, आप कहां मुझे दिखाइए, समझ रहे हो बात को।
हम्म,
तो अभी हमें जो वेब स्टोरीज भी बनानी है, देखो ये, ये सारा डेटा कैसे आएगा, क्या आएगा, वेब स्टोरीज अभी भी न्यू सारी चीजें हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो जैसे जैसे ये सारी चीजें आएंगी मैं अपने अगले फ्यूचर वीडियोस में बताऊंगा।
हम्म,
pavan agrawal डिजिटल को प्लीज आप सब्सक्राइब करें, वहां पे सारी चीजें आएंगी कि कैसे करना है। नितिन समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं, है ना।
हाँ जी, हाँ जी।
हमें गूगल को पेट भरना है उसका। अच्छा दूसरी चीज एक और है कि अब है ना, मैं यहां पे आया, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स वाली वेब स्टोरीज को कॉपी किया और मैं देखता हूं कि क्या इसमें कुछ रिच स्निपेट आ रहा है बाय डिफॉल्ट, ठीक है। अगर आप लोगों को, अ, नितिन रिच स्निपेट पता है क्या है?
हाँ, वो एक्चुअली कुछ फोटोज दिखाता है उसमें, रिजल्ट, रिजल्ट, रिजल्ट का, सर्च रिजल्ट में।
रिच रिच स्निपेट अभी मैं नहीं बता रहा हूं, रिच स्निपेट नितिन को क्लियर नहीं है। अगर आप लोगों को भी क्लियर नहीं है रिच स्निपेट तो प्लीज कमेंट करें, नहीं तो आप सर्च कर सकते हैं रिच स्निपेट क्या है pavan agrawal, तो प-, दीपावली एसईओ टिप्स आपको मिलेगी, वहां से आपको क्लियर हो जाएगा। ओके, तो रिच स्निपेट में आप देख रहे हैं कि रिच स्निपेट एक्चुअली क्या है ना, कुछ एडिशनल चीजें होती हैं जिससे गूगल को समझ में आता है कि आपके कॉन्टेंट में और क्या है, प्लस है ना रिजल्ट्स वो अलग फॉर्मेट में दिखाने की कोशिश करता है। तो अभी जो हमने नितिन का देखा उसमें रिच स्निपेट आ रहा है एएमपी आर्टिकल्स और आर्टिकल्स, और अब हम आते हैं अमर उजाला वाले में कि गूगल को क्या दिख रहा है रिच स्निपेट में। ये देखिए इतने सारे रिच स्निपेट ये डाल रखे हैं अमर उजाला ने। ओके, अ, किसमें, वेब स्टोरी में ही इतने रिच स्निपेट डाल रखे हैं।
हम्म, वेब स्टोरी में
अब हमारे पास अभी फिलहाल इतने ऑप्शंस नहीं है। मैंने जैसे बोला धीरे धीरे जैसे मुझे ये रियलाइजेशन हो गया कि रिच स्निपेट वेब स्टोरीज में कैसे डालना है, मैं फ्यूचर अपने आर्टिकल्स में या वीडियोस में बताऊंगा।
एक्चुअली मैंने एएमपी का प्लगइन इंस्टॉल किया है।
हम्म, एएमपी का प्लगइन, अ, इंस्टॉल कर सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं, ऐसा कोई जरूरी नहीं है, ठीक है ना।
नहीं, क्योंकि उसके बाद से ही मेरे सारे पेजेस एएमपी में आने लगे हैं, इसलिए वेब स्टोरी दिखा रहा है।
अच्छा, तो एक्चुअली इसका भी मुझे आइडिया नहीं है क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनका बिना एएमपी में भी दिखा रहा है। नितिन आपको एक एग्जांपल मिल गया जिसके एएमपी में दिखा रहा है। तो सिंस वेब स्टोरी बिल्कुल भी नहीं है तो एग्जैक्ट मुझे इसका क्लियर आंसर नहीं पता है, ठीक है नितिन।
हाँ।
अ, नितिन अब हम आते हैं मेन की, अ, सिंस तुमने electric vehicle niche सेलेक्ट करी है, है ना, तो electric vehicle मैं भी रिकमेंड करता हूं लोगों को कि आप इस पे काम करें क्योंकि ये फ्यूचर है। अब एक तरीका है देखने का कि ये, अ, किसी भी अगर आप निश पे काम कर रहे हो कि इसका ट्रेंड क्या है, कि कितने लोग सर्च कर रहे हैं और इंक्रीज हो रहा है कि नहीं, ठीक है।
हम्म, हम्म,
तो वो देखने के लिए हम गूगल ट्रेंड्स का यूज करते हैं। तो गूगल ट्रेंड्स में मैंने डाला electric vehicle, ओके। अभी आप देख रहे होगे ये डेटा दिखा रहा है 2004 में, 2004 में इसका 100 लेवल था, मतलब मैक्स 100 लेवल था। आप देखेंगे कि अभी सिर्फ 75 तक पहुंचा है ये, है ना। तो हमें ऐसा लगता है कि electric vehicle अभी फेमस हुआ है, पर आप देख रहे हैं कि जो क्रेज इसका 2004 में था वो अभी नहीं है। ऐसा कैसे है, है ना? ये मेरे लिए भी सरप्राइजिंग था। तो मुझे ऐसा लग रहा है शायद 2004 में ये कॉन्सेप्ट आया होगा electric vehicle का, तब लोगों में उत्साह जागा होगा। फिर उसमें जब काम होना चालू किया तो न्यूज डाउन डाउन हो गई और अभी बेसिकली बढ़ रहा है। और आप इसको देख के सोचेंगे कि अभी तो लेवल कुछ पहुंचा ही नहीं है जो आगे पहुंचेगा। समझ रहे हो नितिन?
जी।
प्लस है ना, इससे एक चीज और पता चलती कि लोग electric vehicle के बारे में सर्च ही नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, जब लोग सर्च ही नहीं करेंगे तो आपके blog पे कैसे पहुंचेंगे? आएंगे ही नहीं, है ना।
करेक्ट।
तो ये हो गई निश खराब।
नहीं, मेरे हिसाब से तो ख़राब नहीं है, क्योंकि जैसे कि बहुत सारे गवर्नमेंट पॉलिसीज आ रहे हैं, इंसेंटिव्स आ रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, कंपनीज आ रही हैं, तो मुझे तो बहुत पोटेंशियल लग रहा है जहाँ तक मैं न्यूज़ पढ़ रहा हूँ।
यस, इसमें पोटेंशियल फ्यूचर में है, अभी नहीं है, क्योंकि हमने ट्रेंड से देख लिया बहुत।
हाँ हाँ।
तो इस टाइप की निश पे अगर आप काम करते हो ना, तो सबसे ज्यादा जो आपको जरूरत पड़ती है वो किस चीज की पड़ती है? पेशेंस, है ना, क्योंकि फ्यूचर में आएगा इसका रिजल्ट, अभी नहीं आने वाला।
करेक्ट।
अभी तो लोग सर्च ही नहीं कर रहे हैं। अच्छा, सर्च नहीं कर रहे हैं, इसका एक और बड़ा रीजन होता है कि लोगों को पास डेटा ऑलरेडी दिखा रहा है। जैसे कि मैंने क्या किया, electric vehicle गूगल में डाला, ओके, और मुझे आप देख रहे हो उसकी इतना बड़ा सेक्शन सिर्फ टॉप स्टोरीज का दिखाया
हम्म हम्म।
है ना। इसका मतलब ये है कि लोग electric vehicle से रिलेटेड पहली चीज तो लोगों ने कंटेंट ज्यादा डाला नहीं है, और दूसरी चीज लोगों को जो पसंद है वो इस टाइप की टॉप स्टोरी, जो स्टोरीज वाले फॉर्मेट में पसंद है। तो समझ रहे हो कि गूगल वेब स्टोरीज में भी बहुत ज्यादा पोटेंशियल है। मैं कुछ लड़कों को जानता हूं, पता है, जिनका ten ten thousand per day का ट्रैफिक आ रहा है electric vehicle वेब स्टोरीज से, ठीक है नितिन।
हाँ हाँ।
तो बहुत पोटेंशियल है वेब स्टोरीज में काम करने में। बस आपको बस ये प्रॉब्लम हो रही है कि आप नए blogger हो, इसकी वजह से थोड़ी सी इश्यूज हो रहे हैं, बाकी नहीं तो अगर आप आर्टिकल फॉर्मेट में जब देखोगे तो आर्टिकल फॉर्मेट में आप क्या देख रहे हो कि स्टोरीज में इसने क्या दिखाया कि अभी चार इंग्लिश में दिखा रहा है, वो एक हिंदी में दिखा रहा है। इसका रीजन बहुत बड़ा ये हो सकता है कि मेरी लैंग्वेज इंग्लिश सेलेक्टेड है, उसके बाद भी मुझे एक हिंदी में दिखा रहा है, है ना। अगर जो हिंदी स्टेट वाले लोग होते हैं ना, जैसे बिहार, यूपी, एमपी, जो हमारे बेसिकली जहां पे हिंदी समझने और बोल इंग्लिश समझने वाले लोग कम होते हैं, वहां पे आप देखेंगे उनकी language by default Hindi selected होती है और शायद पूरे रिजल्ट हिंदी में आ रहे हो, ठीक है। तो हमारा मेन एम क्या है अभी नितिन इस निश पे फिलहाल काम करने में, कि दो तरीके से आप काम कर सकते हो। एक जैसा कि आप काम कर रहे हो, दूसरा क्विक रिजल्ट आपके लिए काम करना है, क्योंकि देखो अगर ये आपका blog अगर फेल हो जाता है तो कोई फर्क पड़ रहा है आपको?
नहीं।
कोई फर्क नहीं पड़ रहा। परंतु अगर आप दो तरीके के भी blog बना सकते हो electric vehicle से रिलेटेड, एक जो सर्च इंजन के पर्सपेक्टिव से काम कर रहा है और दूसरा स्टोरीज के फॉर्म में काम कर रहा है। सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल न्यूज में अप्रूवल लेना है, ठीक है, गूगल बहुत शानदार, बहुत बढ़िया।
वो अप्रूव है मेरा।
आप इसी तरीके के जो दूसरे कंटेंट न्यूज जनरेटर होते हैं जैसे डेली हंट, उसमें भी अप्रूवल लो,
उसमें मैंने मेल कर रखा है ऑलरेडी।
ठीक है, उसमें।
<laughs>
अच्छा, अब क्या करना है आपको, डेली कम से कम चार आर्टिकल ये लिखने हैं न्यूज से रिलेटेड।
हाँ, मेरा एम होता है कि कम से कम दो तो लिखूँ तो
हाँ, कुछ करो, मेहनत करो आप, है ना। जैसे अभी आपका blog review होगा तो बहुत सारे लोग आपसे कांटेक्ट भी करेंगे। आप कुछ पूल बनाओ ऐसा कि कुछ करके चार पांच आप डालो इसमें। और मेन पर्पस ये होना चाहिए कि आपको न्यूज में जाना है। न्यूज में जाने के लिए मैंने क्या बोला, सिर्फ दो सौ वर्ड होने चाहिए, ज्यादा नहीं, ठीक है।
हाँ हाँ। करेक्ट करेक्ट करेक्ट
दो सौ वर्ड का आप लिखो और बहुत ही अट्रैक्टिव टाइटल होने चाहिए। आपको ऑब्जर्व करना है जब न्यूज में आता है या डिस्कवर में आता है तो किस टाइप के टाइटल होते हैं। टाइटल और यूआरएल न्यूज में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जितना कैची होगा ना चीजें उतना लोग क्लिक करेंगे और उतना ही आपका ऊपर इंप्रूव होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको काम करना है। और आपके यूआरएल कैसे बनने चाहिए, इस तरीके से, इतने बड़े, समझ रहे हो, ठीक है।
हम्म करेक्ट करेक्ट
अच्छा, और आप एक कैटेगरी क्रिएट करना न्यूज करके, और जितने भी न्यूज रिलेटेड आपके पोस्ट हैं वो न्यूज में जाने चाहिए।
है ना एक इंडस्ट्री इंडस्ट्री न्यूज़ करके है।
ऐसा क्यों बोल रहा हूं मैं? हाँ, इंडस्ट्री न्यूज हो गया, बहुत बढ़िया है, तो उसी में ही आप डालो, है ना। हाँ, जैसे दिख रहा है भाई का इंडस्ट्री न्यूज, आप उसी में ही डालो। इससे क्या होगा ना, नहीं सारे नहीं डालने हैं, कुछ जो इलेक्ट्रिक कार से रिलेटेड जो बड़े लेंदी आर्टिकल भी आपको लिखने हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ चार चार सौ वर्ड वाले या दो दो सौ वर्ड वाले आर्टिकल लिखने हैं, ठीक है।
सारे आर्टिकल्स उसी में है।
सर्च इंजन के पर्सपेक्टिव से भी लिखने हैं, पर मैं कह रहा हूं कि जो न्यूज पर्सपेक्टिव से लिखने हैं उसके लिए एक अलग आप एक निश बना सकते हैं, या तो इसमें डाल सकते हैं। प्लस उनको क्या करना है कि फॉर एग्जाम्पल आपने एक एवरेज बनाया चार का, तो आपके महीने में कितने हो गए, तीस, एक सौ बीस आर्टिकल हो गए, दो महीने में दो सौ चालीस आर्टिकल हो गए। जैसे ही दो सौ चालीस आपके आर्टिकल्स होते हैं, पुराने आर्टिकल्स डिलीट करते जाओ, हम्म, और डिलीट करने के बाद उनको अपने होम पेज पे रीडायरेक्ट भी करते रहना है।
ओके। हम्म
जैसे यूआरएल एक डिलीट हो गया, मैंने क्या कहा था कि आप जब इस पोस्ट को डिलीट करोगे तो रीडायरेक्शन में प्रॉब्लम होगी, है ना। तो जो पोस्ट को आप डिलीट करोगे, देखो क्या होता है ना कि गूगल की भी एक पैरामीटर होता है, वो है ना, अगर आपने तीन सौ साढ़े तीन सौ के ऊपर अगर आपके आर्टिकल चले गए और किसी भी कारण से अगर रैंक नहीं करे तो वो आपको कचड़ा समझ लेगा, है ना।
हम्म
तो आपको अपने आप को कचड़ा समझने से भी बताना है, तो आपके जो पुराने आर्टिकल्स थे उनको आप डिलीट करो और जो यूआरएल बने थे उनको रीडायरेक्ट कर दो होम पेज में, ओके।
ओके।
और जो पुराने ही आपके आर्टिकल्स थे, ठीक है, अगर आप नहीं चल रहे हो तो शायद वो किसी ने कॉपी भी नहीं की और फिर से पब्लिश कर सकते हो उन्हें दोबारा न्यू यूआरएल के साथ, ठीक है।
हम्म
अच्छा, अब है ना एक चीज मैं और बताता हूं, जो news related news related article और नॉर्मल आर्टिकल में डिफरेंस क्या है, है ना। जैसे मेरी ये वेबसाइट है Deepawali S E O tips dot com, जो एसईओ से रिलेटेड पोस्ट हैं, जब मैं यहाँ पे जाता हूँ, शायद नितिन आपको ना पता हो बट मैं बता रहा हूँ आपको, जब पोस्ट डालते हैं तो रैंक मैथ, आपने कौन सा एसईओ से रिलेटेड प्लगइन डाल रखा है, रैंक मैथ है या योस्ट है?
हम्म Rank math, rank math.
रैंक मैथ ही डाल, ठीक है ना। तो रैंक मैथ में क्या होता है कि एक स्कीमा जनरेटर का भी ऑप्शन होता है, आपने ये यूज किया है, आर्टिकल सेट है ना।
करेक्ट करेक्ट, मेरा आर्टिकल सेट है ऑलरेडी।
अब देखो जब आप ये आर्टिकल आपका सेट हो गया, आप ये आप यूजुअली डालोगे आर्टिकल में, जब नीचे जाओगे ना तो तीन ऑप्शन आते हैं, आर्टिकल, blog पोस्ट और न्यूज आर्टिकल, ठीक है।
हाँ हाँ। ब्लॉग स्पॉट, हाँ हाँ।
अब इसमें डिफरेंस क्या है मैं बताता हूं। डिफरेंस ये है कि न्यूज आर्टिकल और एक blog में क्या डिफरेंस होता है।
हम्म।
blog की कोई एक्सपायरी डेट नहीं होती, जैसे हम कोई सामान खरीदने जाते हैं ना, सबके पीछे एक्सपायरी लिखी रहती है, ठीक है, कि एक महीना दो महीने। blog की कोई एक्सपायरी नहीं है। जैसे महात्मा गांधी की जीवनी, इसका क्या एक्सपायरी हो गया? कुछ नहीं, है ना, वो तो फिक्स ही है। पर कुछ न्यूज आर्टिकल्स हैं, फॉर एग्जाम्पल आज एलॉन मस्क ने कितने रुपए कमाए, अब इसकी तो एक्सपायरी है ना, आज जैसे एक दिन खत्म होता है ये आर्टिकल एक्सपायर हो गया, तो जो जैसे आप न्यूज बेस्ड इसको करते हो तो आपकी आर्टिकल की एक एक्सपायरी डेट आ गई, समझ गए। तो ये ज्यादा देर चलेगा नहीं। तो जो सर्च इंजन के पर्सपेक्टिव से काम करता है, हम नहीं चाहते कि उसकी एक्सपायरी हो, तो आप आर्टिकल या blog पोस्ट डाल सकते हो। पर जो न्यूज बेस्ड आर्टिकल होते हैं उसका स्कीमा क्या होना चाहिए?
News article.
न्यूज आर्टिकल होना चाहिए, ठीक है। अभी मैंने देखे हैं, आपने क्या कर रखा है नितिन भाई कि जैसे यहाँ पे ईवी जॉब्स भी लगा रखा है। अब आई एम नॉट श्योर कि आपने, मैंने चेक नहीं किया, पर यह भी देखना अगर वो हैं तो आपको जॉब वाला स्कीमा लगाना है यहाँ पे, Job posting, ठीक है, ये स्कीमा लगाना है।
Okay, got it. जॉब पोस्टिंग, हाँ जी।
तो जो जो भी एप्लीकेबल है भाई वो स्कीमा लगाओ, है ना।
करेक्ट करेक्ट।
अगर फॉर एन फॉर एग्जांपल आप एक एलॉन मस्क के बारे में, electric vehicle मतलब एलॉन मस्क है आज की तारीख में, तो उसके बारे में लिखते हो तो पर्सन वाला स्कीमा लगाओ कि देखो कौन कौन सा स्कीमा एप्लीकेबल है। तो यही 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 जो छोटी छोटी सी चीजें हैं ना, यही आदमी को मेक एंड ब्रेक कर देती हैं।
एक चीज़ बताना चाहूँगा आपको, क्योंकि देखिए जो आप ये एडिट कर रहे हैं ना, ऐड न्यू आर्टिकल कर रहे हैं, ऐड न्यू पोस्ट, ये आपका क्लासिक एडिटर नहीं है।
हाँ हाँ हाँ, ये गुटनबर्ग है।
मैंने क्लासिक एडिटर, हाँ क्लासिक गुटनबर्ग है ना शायद, हाँ ब्लॉक से करता है, इसमें ये ऑप्शन है।
हम्म, नहीं, क्लासिक एडिटर में भी होगा नीचे, क्लासिक एडिटर में कहां पे ऑप्शन आता है, यहां पे आता है नीचे पोस्ट के, ठीक है।
अच्छा, हाँ हाँ, ठीक है, हम्म,
और दूसरी चीज है ना, मैं रिकमेंड करूंगा कि प्लीज गुटनबर्ग में आ जाओ, ठीक है ना, क्योंकि देखो नई चीज में हम जितना जल्दी शिफ्ट हो जाए ना उतना बेहतर है।
ओके।
गुटनबर्ग फ्यूचर है ना, क्लासिक में भी आप काम कर सकते हो, प्लस क्लासिक में क्या है ना पुराना तरीके का काम होता है, तो गुटनबर्ग में शिफ्ट आप करोगे ना तो प्रॉब्लम होगी, बट भाई प्रॉब्लम लेना पड़ेगा, है ना। अगर हम नई नई चीजों को नहीं सीखेंगे तो हम पीछे होते जाएंगे, और हो सकता है पता है गुटनबर्ग के बाद एक और कोई नया एडिटर हो जाए, उसमें शिफ्ट होना पड़ेगा, है ना।
तो ये तो गुटनबर्ग है ना?
ये गुटनबर्ग है, आपको गुटनबर्ग में शिफ्ट होना पड़ेगा। देखो क्लासिक एडिटर में भी ये हो जाता है, मैंने बताया पोजीशन अलग है, गुटनबर्ग में यहां ऑप्शन आता है, क्लासिक एडिटर में नीचे आता है, ठीक है
हाँ हाँ हाँ, करेक्ट करेक्ट। मैं एक्चुअली इतना कंफर्टेबल नहीं था, इसलिए मैं उसमें शिफ्ट हो गया क्लासिक एडिटर में, इंस्टॉल करके उसका प्लगइन।
ना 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 ना, तक तकलीफ से कंफर्टेबल होगे तो ऊंचाइयों पे पहुंचोगे, है ना।
<laughs> सही बोल रहे हैं।
<laughs> ठीक है, सरकारी नौकरी छोड़ी है, तकलीफ झेलना तो आता है भाई।
<laughs>
<laughs> ठीक है, तो ये सारी चीजें हो गई।
हाँ जी।
तो ये देखो, इसीलिए मैंने कहा कि देखो ये जो blog review है बिल्कुल ही अलग है। जैसे हमने कन्वेंशनल कुछ भी चीज नहीं बात करी, हमने बात करी कि अगर आपको इस पर्टिकुलर निश में अगर काम करना है तो आपको आउट ऑफ द बॉक्स सोचना पड़ेगा। तो मुझे भी पता है इस, इस blog को रिव्यू करने के लिए तीन या चार दिन लग गए। मेरा, मेरा दिमाग बिल्कुल खराब हो गया था कि यार कैसे मैं इसको आगे बढ़ाऊं, क्योंकि जब मैंने ट्रेंड्स में देखा ना तो मैं झटका खा गया था कि यार मैं तो सोच कुछ और रहा था और हो कुछ और रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से नितिन भाई काम करना है और पेशेंस रखना है, क्योंकि ये निश पेशेंस मांगती है। समझ गए सारी जो चीजें बताई मैंने।
करेक्ट। एक चीज़ मैं आपसे बोलना चाहूँगा, गूगल ट्रेंड में आप देख रहे थे electric vehicle, जरा उसको आप क्लिक करेंगे, हाँ, उसमें नीचे डाउन स्क्रॉल करेंगे राइट साइड में, और नीचे, और नीचे, ये देखिए, ये राइट साइड में लिखे electric vehicle in India, electric vehicle, even electric vehicle stocks करके लिखेंगे या फिर क्या electric व्हीकल्स लिखेंगे, तो जो कीवर्ड्स आ रहे हैं रिलेटेड क्वेरीज में, मैंने देखा था कि electric vehicle स्टॉक्स में बहुत सर्च हो रहा है, उसके सर्चेस बहुत बढ़ रहे हैं, लाइक 500%, इवन 1000% तक ब्रेकआउट करके जो आप क्लिक करेंगे राइट साइड में जो वर्ड लिखा हुआ है,
हम्म। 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 hmm. हम्म। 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 हम्म, हम्म। हम्म।
तो अगर आगे उसको जैसे one two five of twenty five करिए तो उसको और नेक्स्ट क्लिक करेंगे नीचे, नीचे राइट साइड में, राइट साइड में, राइट साइड, राइट साइड वाला ब्लॉक, राइट साइड का ब्लॉक, हाँ हाँ यहाँ पे, हाँ, तो उसमें दिखाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसमें दिखा रहा था कि बहुत सर्चेज हो रहे हैं, लोग सर्च कर रहे हैं। और इसी को लेके मैंने एक आर्टिकल लिखा था, top ten stocks in electric vehicles in India, in India to invest, ये ट्रेंड्स को देख के।
हम्म। hmm. hmm. हम्म। हम्म।
तो वेब स्टोरी में उसको, वेब स्टोरी भी बनाया उसका और आर्टिकल भी लिखा। तो उन्होंने वेब स्टोरी में गूगल ने उसको पब्लिश कर दिया, दिखा दिया है, और आर्टिकल भी मेरे बहुत सारे लोग देख रहे हैं।
हम्म। हम्म। Okay, very good, very good, है ना। तो इसी तरीके से काम भी करना है, जो आप काम कर रहे हो ना ट्रेंड्स में देखना है। अभी देखो electric vehicle में बेसिकली क्या हो रहा है ना कि एलॉन मस्क की वजह से थोड़ा सा हाइप, हाइप भी बना हुआ है और लोग चाह रहे हैं टेस्ला के शेयर्स बाय करना। इस वजह से क्या है, शेयर रिलेटेड भी बहुत सारी चीजें चल रही हैं।
करेक्ट
पर आपका फोकस बहुत ज्यादा शेयर्स पे नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपका पूरा का पूरा फोकस electric vehicle पे है, ठीक है ना।
करेक्ट करेक्ट,
electric vehicle शेयर्स मतलब एक तरीके से अपन फाइनेंस की तरफ चले गए, डालना जरूरी है पर बहुत ज्यादा फोकस करना जरूरी नहीं है।
हाँ हाँ, बस एक ही आर्टिकल डाला है कि बेसिकली उसमें क्या स्कोप है लोग,
हाँ, वेब स्टोरी, वेब स्टोरी में डाल सकते हैं, वेब स्टोरी में डाल सकते हैं, जितना धक्का धक डालना है आप डेली एक डाल सकते हो इससे रिलेटेड, ठीक है।
हाँ जी,
क्योंकि न्यूज रिलेटेड जो भी काम करोगे उसमें तो यही चीज डालनी पड़ेगी ना, जो कि चीज चल रही है, जो कि लोगों को पसंद आ रही है।
करेक्ट।
अगर स्टॉक्स लोगों को पसंद आ रही है तो स्टॉक से रिलेटेड डालो, ठीक है। और आपके पास तो ऑप्शन है ना, चार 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 डालनी है तो डेली एक भी डाल सकते हो इससे रिलेटेड।
जैसे कि electric vehicle stocks, electric vehicle companies, best stocks to इन्वेस्ट ऐसे करके उसमें कीवर्ड्स लोगों ने सर्च किए हैं।
यस, यही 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 आप दोबारा कर सकते हैं न्यूज में, क्योंकि यही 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 लोगों को बार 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 देखना भी है, देखना है तो डालना है, है ना भाई। जो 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 लोगों को पसंद है वही तो देना है ना हमें। हम ये थोड़ी ना देंगे कि यार मुझे मुझे ELCECTRIC VEHICLE पसंद नहीं तो मैं नहीं डालूंगा। नहीं भाई, अगर ELCECTRIC VEHICLE तो जो लोगों को पसंद है वो ऑब्जर्व एंड रिएक्ट आपको पता चल जाएगा, आपको डिस्कवर में वही सारी चीजें आ रही होंगी और आपको वही देख के न्यूज
हम्म, तो जैसे कि मैं इलेक्ट्रिक कार सर्च करता हूँ उसमें गूगल ट्रेंड्स में electric bike, electric scooter, electric vehicles, और जो रिजल्ट्स आते हैं उसके हिसाब से मैं फिर देख के फिर बनाता हूँ।
नहीं, यहां यहां की जगह आपको वहां देखना पड़ेगा। गूगल न्यूज वाली ऐप इंस्टॉल कर लो, ठीक है, और गूगल डिस्कवर, वहां पे जो जा रहा है वो ज्यादा एप्लीकेबल है।
हाँ जी। नहीं, न्यूज़ का तो ऐप है मेरे पास, उसमें भी मैं सर्च करके उसके हिसाब से ही बनाता हूँ।
तो वहां पे जो चीजें आ रही ना, ये आपको दिखा रहा है सर्च के पर्सपेक्टिव से ट्रेंड्स, ठीक है, ये आपको डिस्कवर के पर्सपेक्टिव से नहीं दिखा रहा है, आपको न्यूज के पर्सपेक्टिव से नहीं दिखा रहा है, समझ रहे बात को, ठीक है ना।
हाँ जी। करेक्ट करेक्ट
तो वो आपका जो न्यूज के पर्सपेक्टिव, ये जो गूगल ट्रेंड्स पे आप जब काम करोगे, ये किस में करना है, सर्च के पर्सपेक्टिव से काम करना है, जो कि कम है। न्यूज के पर्सपेक्टिव से करना है तो गूगल न्यूज और डिस्कवर, सारे टूल्स के अलग अलग मतलब यूज हैं।
करेक्ट करेक्ट। तो न्यूज़ में भी मैं सर्च करता हूँ, उसके हिसाब से जो देखता हूँ, जो लेटेस्ट न्यूज़ है उसके हिसाब से मैं आर्टिकल्स लिखता हूँ।
यस, है ना, वैसी कर करके अपने को करना है, ठीक है। तो यहीं पे ही मेरा blog review एंड होता है नितिन भाई, और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस blog review से बहुत सारे लोगों का बहुत फायदा होने वाला है और इस फायदा कराने में नितिन भाई का बहुत बड़ा योगदान है। तो सबसे पहले सब बोलें थैंक यू नितिन,
<laughs> धन्यवाद, धन्यवाद आपका।
है ना।
इनफैक्ट आपका मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा कि आपने अपने प्लेटफॉर्म पे, चैनल पे इस टॉपिक को इसके योग्य समझा रिव्यू के लिए। और इनफैक्ट मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेरे गुरु, मैं जिनसे सीखा blog, वो मिस्टर pavan agrawal सर जी हैं।
अरे थैंक यू वेरी मच यार, सुन के बहुत अच्छा लगता है सारे।
<laughs> Learn and earn, learn and earn with Pavan Agrawal, वो सर है जिनसे मैंने सीखा है। इनफैक्ट मैं आपके सारे वीडियोस देख रखा है मैंने, तो वही से, और ये टॉपिक भी मैंने आप ही से अ, अ, मुझे पता चला, आइडिया लगा कि हाँ ये टॉपिक, और हिंदी में जैसे आपने बताया था, तो सब कुछ मतलब आप ही के हिसाब से मैं कर रहा हूँ। क्योंकि आपने एक खेमू का रिव्यू किया था ना, तो आपने बताया था कि उसने ELCECTRIC VEHICLES में इंग्लिश में वेबसाइट blog डाल रखा है, तो आपने बोला कि हिंदी में बहुत स्कोप है, तो इसलिए मैं आपकी बातों को देखकर, जैसे जैसे आपने बताया कैसे blog लिखते हैं।
हम्म यार इतना अच्छा लग रहा है ना ये सुन के कि मैंने पता है ये कब बताया था मुझे, है ना एक एक चीज याद रहती है। मैंने ये बताया था अपने Free Blogging Course के पार्ट वन में, वो भी एंड में कहीं जाके। तो इतना अगर आप ध्यान से देख रहे हो ना तो यार मैं मैं <laughs>
और एक और बात, आपने सतीश के वीडियो उनके साथ भी एक कुछ निश टॉपिक्स डिस्कस किए थे किसमें आप हम blog स्टार्ट कर सकते हो, उसमें भी आप, आप लोगों ने इस टॉपिक को डिस्कस किया था कि हाँ ये टॉपिक है इस पर।
हाँ हाँ हाँ, अरे फ्यूचर है यार, ELCECTRIC VEHICLE फ्यूचर।
हाँ
अभी लोग इमेजिन नहीं कर पा रहे हैं पर ये फ्यूचर है।
करेक्ट करेक्ट, इसलिए भी मैंने इसमें सेलेक्ट किया। हाँ, मैं जहाँ तक जैसे मैं लिख रहा हूँ आर्टिकल, न्यूज़ पढ़ रहा हूँ, तो मुझे पता चल रहा है रोज़ कुछ ना कुछ एक ना एक कंपनी आ रही है इंडिया में, अपने फैक्ट्रीज डाल रही है। टेस्ट ये ओला तो एक एग्जांपल है, लेकिन अगर आप देखेंगे तो एक मोटो मोटो वन करके कंपनी है, ब्रिटेन की बहुत बड़ी कंपनी है, उसने अभी तेलंगाना में बहुत बड़ी फैक्ट्री बनाई है।
हम्म हम्म
तो बहुत सारी कंपनीज है जो टीवीएस है, ये लोग टाटा मोटर्स ने सात सौ करोड़ के साथ इन्वेस्टमेंट किया है।
हम्म हम्म
तो बड़ी बड़ी कंपनीज आ ही रही हैं, स्टार्टअप्स भी आ रहे हैं, बहुत पोटेंशियल है।
हम्म बहुत।
अभी मुझे लगता है कि नेक्स्ट सिक्स मंथ से वन ईयर के अंदर में इतने सारे स्टार्टअप्स आ जाएंगे, जो अभी हैं वो हैं ही, और इनको फंडिंग भी मिल रही है, सबसे बड़ी बात स्टार्टअप्स को।
हाँ हाँ हाँ। तो मतलब एक्चुअली एक और चीज है मैं बोलूंगा कि लोग blogging को कम समझते हैं, पर blogging can act as a kick to a startup. For example Zomato था, जोमैटो सिर्फ एक रिव्यू प्लेटफॉर्म था जहां पे आप रेस्टोरेंट का जाके रिव्यू डालते थे। आज भाई साहब वो यूनिकॉर्न बन चुका है, पर उसकी शुरुआत तो वहीं से हुई थी ना, समझ रहे हो। और उसने क्या किया, जोमैटो ने समय के साथ अपने आप को अपग्रेड किया और चेंज किया जब आप एक पोजीशन पे है। तो blog भाई साहब छोटी चीज नहीं है नितिन, ये blog छोटी चीज नहीं है। This blog can act also a kick to a startup, a very big startup.
Correct correct, आप सही बोल रहे हैं, क्योंकि मैंने मैंने खुद भी सोचा है कि इसमें एक कैटेगरी डाल के जिसमें स्टार्टअप्स के बारे में लिखेंगे हम लोग, एक एक स्टार्टअप्स को उठा सकते हैं।
बहुत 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 बढ़िया, बहुत बढ़िया। और वो, वो आप वो मैंने न्यूज वाला भी बोला ना, तो वहां पे भी आप डाल सकते हैं बेसिकली।
तो हाँ, न्यूज़ में अगर आप देखेंगे, इंडस्ट्री न्यूज़ पे क्लिक करेंगे तो उसमें आजकल जेनरिक न्यूज़, जैसे टाटा मोटर ने इन्वेस्टमेंट किया सात सौ करोड़ का, तो वो डाला है, तो इस टाइप के जेनरिक न्यूज़। और जैसे कि इलेक्ट्रिक कार कोई कंपनी लॉन्च कर रही है तो इलेक्ट्रिक कार में, बाइक वाले बाइक सेक्शन में, इवन चार्जिंग सॉल्यूशंस में अगर देखेंगे एक स्वैपेबल बैटरी का फंड आ रहा है आजकल, जिसमें बैटरी फिक्स नहीं रहेगी।
हम्म
तो इससे क्या होता है कि गाड़ी बहुत सस्ती भी आ रही है, जैसे थर्टी सिक्स थाउजेंड में एक बाइक आ रही है जो बहुत सस्ती है अगर उसकी बैटरी फिक्स नहीं है तो।
हम्म सही बात है, सही बात है, ठीक है ना। तो अब हम यहीं पे ही इस blog review को एंड करेंगे नितिन भाई, क्योंकि बहुत लंबा नहीं तो वीडियो बन जाएगा। और आपसे बात करके मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है और मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि हमारी ऑडियंस को भी बहुत अच्छा लगा होगा।
मुझे भी बहुत अच्छा लगा और बहुत बहुत धन्यवाद आपका फिर से कि आपने मुझे इनवाइट किया और आप इस blog को रिव्यू कर रहे हैं और अपना वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन और सजेशन मुझे दे रहे हैं।
थैंक यू. चलिए तो अब ये blog review हम यहीं पे ही एंड करते हैं, और जिसने भी इतना लंबा blog review अभी तक यहाँ देख लिया है उसको थैंक यू वेरी मच. चलिए अब इस वीडियो को हम फाइनली यहीं पे एंड करते हैं। इस वीडियो को लाइक करिएगा, इस वीडियो को शेयर करिएगा और हमारे channel learn and earn with Pavan Agrawal को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.